Hello people, I hope you're doing wonderful, wonderful, wonderful. So I had uh, taken a small सा session, a helping hand करके, wherein जो जो बहुत सारे बच्चों के जो मैसेजेस थे उसमें जो कॉमन इश्यूज मुझे लगा था उसको मैंने आंसर करने की कोशिश की थी उस वीडियो के माध्यम से, ठीक है। So lot of people have commented below the video, so as time is permitting I am trying to respond to those things as well. ये क्या है जनरल, ये जनरल गाइडेंस रिलेटेड इश्यूज हैं। तो मेरा हमेशा से मानना है यार कि अगर कोई व्यक्ति मेहनत नहीं कर रहा है और वो फेल हो रहा है तो उसको कोई नहीं रोक सकता, और वो फेल होने वाला है because वो मेहनत करने को रेडी नहीं। मगर बट अगर कोई व्यक्ति मेहनत करने को रेडी है बट वो शॉर्ट ऑफ गाइडेंस के कारण फेल हो रहा है, so that's really bad, that's pathetic. So I just try and answer these things up, and I'm really sorry people, those who are trying to call on the office का number or my number or visiting the office and I'm unable to meet because of the lectures and the entire routine, it gets difficult to talk on call. I'm really sorry about it, but I will certainly try कि मुझे जो पता है मेजॉरिटी बच्चों को जिस प्रकार से इश्यूज आते हैं उन सब चीज़ों को मैं आंसर करने की शत प्रतिशत कोशिश करूंगा। जिन बच्चों ने वीडियो अभी तक नहीं देखा था एक बार देखिए, इसमें मैंने जो मेजर इश्यूज मुझे लगता है बच्चे भी फेस करें उसको आंसर करने की वैसे भी कोशिश की थी। उसके बाद में मैं इस वीडियो के नीचे जो मुझे भी कमेंट 73 कमेंट्स दिख रहे हैं, मैं जितने कमेंट्स मुझे लगता है मेजर क्वेश्चन है उनको भी, भी आंसर करने की कोशिश करता हूँ। इसके बाद में आप बच्चे को लगता है कि नहीं हमारा भी कोई एक ऐसा इशू है जो जनरली बहुत सारे बच्चों का हो सकता है, then you can also post a comment below this video. इस वीडियो के नीचे कमेंट पोस्ट करिए सो that next time जैसे ही समय परमिट करेगा I try and answer all of those things as well, ठीक है। यहाँ पे हम गाइडेंस रिलेटेड बात करें, सब्जेक्ट रिलेटेड नहीं। सब्जेक्ट रिलेटेड क्वेरीज जैसे चल रहे हो तो चल ही रहा है, यहाँ पे हम सिर्फ गाइडेंस रिलेटेड बात करें because जब रिजल्ट आता है ना तब कैसा होता है एकदम से thousands of students in are confused. So I would just try that through these questions कि क्वेश्चन का आंसर तो ये एक बालक का क्वेश्चन नहीं है, ये हजारों बच्चों का क्वेश्चन है, तो इस तरह से उन सब लोगों तक उनके आंसर पहुंच पाए। ओके चलो, so I just sort it by top, ठीक है। स्पंदन का appreciation comment, thank you so much Spandan. हाँ बेटा जी, अगर आप कोई अप्रिसिएशन कमेंट भी डालें it's great, it's great, thank you so much, thank you so much. N G कह रहे हैं clear third module corporate funding list clear by myself, अरे thank you so much NR Pooja, thank you so much, thank you so much Sameer, thank you so much Sonali, thank you so much Purnima. Yes, Anjali कह रहे हैं failed in first group because of JIGL, have complete my classes for both groups in April and should I go for both group in December 21 attempt? बेटा जी अगर आपके पूरे क्लासेस हो चुके हैं then you have this 65 days का time, then you can go for both group. आपके दोनों क्लासेस हो चुके हैं, जनरली मैं बात करूं बच्चों की, एक बार सारे दोनों क्लासेस, दोनों ग्रुप के क्लासेस अच्छे से हो चुके हैं, दोनों ग्रुप के आपने एक अटेम्प्ट दे दिया है, मतलब आपकी एक बार प्रिपरेशन तो हो चुकी है ना, सिर्फ आपको अपनी कमियों पे काम करना है। Then in December attempt you can certainly write both the groups, that's my suggestion. Okay, thank you so much Anjum, thank you so much Riya, thank you so much Bushra, thank you so much Himanshi, thank you so much Mitali, thank you Sahil, Thank you Sonali. Akriti कह रहे हैं sir I haven't cleared my first group because of individual subject JIGL for few marks. I have complete my classes of second group in last December, should I go for both the groups? Yes बेटा जी, अगेन मेरा वही कहना है, अब आपके दोनों ग्रुप के क्लासेस अच्छे से हो चुके हैं और ग्रुप वन में आपका सिर्फ जेआईजीएल वीक है, तो ये टाइम सफिशिएंट होगा बोथ ग्रुप की प्रिपरेशन करने के लिए। देखो बेटा जी मेरा क्या कहना है, सिंपल, मैं जनरली कह रहा हूँ हर एक बालक को अप्लाई होगा, जिस बच्चे के दोनों ग्रुप के क्लासेस अच्छे से हो चुके हैं, राइट, उसने दिसंबर में बोथ ग्रुप ही देना चाहिए। किसी के क्लासेस अगर पेंडिंग है ना तो वो नहीं दे पाएगा, तो उसके लिए मुश्किल है। क्लासेस पेंडिंग है तो क्लासेस बिल्कुल नहीं हुए, थोड़े बहुत क्लासेस बाकी है तो you can think and decide, but अगर किसी के क्लासेस बाकी हैं तो मुश्किल है। अगर क्लासेस हो चुके हैं तो hundred percent go for both the groups, you can really do it. Okay चलो बेटा जी, उसके बाद में अरे thank you so much Nikita, okay great Rahul, keep the zeal up. Sir I have cleared my first group and half syllabus is complete, can I write in December? Kashyap का हाफ, हाफ सिलेबस हो चुका है बेटा जी आपका, तो कोई ऐसा बालक है जिसका एक ग्रुप क्लियर हो चुका है, सेकंड ग्रुप का आधा सिलेबस हो चुका है, give it in December. Hundred percent time करो, टाइम प्लान करो, कोशिश करो दिसंबर का, बिकॉज अगर आप दिसंबर का कोशिश नहीं करो तो जून तक तो आप बहुत लेथार्जिक हो जाओगे। आधा सिलेबस हो चुका है, कोशिश करो अगले एक महीने में रिमेनिंग सिलेबस कंप्लीट करो एंड दिसंबर में दो एक ग्रुप जो आपका बचा हुआ है। ओके, मैं वापस रिपीट कर रहा हूँ कि मैं जब एक क्वेश्चन का आंसर कर रहा हूँ तो मैं अपेक्षा कर रहा हूँ कि जो सारे बच्चे के दिमाग में क्वेश्चन है वो इसी के माध्यम से आंसर हो जाएगा। I hope you are understanding and it will serve you, it will really help you out. Okay, next is Kashyap का हो गया था। Lal ji thank you so much, thank you Ankit. Ayush का कहना है I have given third module score 76, my goodness, 76 in corporate funding, but IBC मेरा अच्छा गया था इलेक्टिव में, but I did not score, I don't know the reason and for this मेरा ग्रुप क्लियर नहीं हुआ। ओके, तो आयुषी आपका फंडिंग में 76 है बट आपका ग्रुप क्लियर नहीं हुआ बिकॉज ऑफ अदर सब्जेक्ट। तो क्या करिए बेटा जी, फंडिंग में एग्जाम्पशन 100% क्लेम करना है, जो आपके सब्जेक्ट में मार्क्स कम है फॉर एग्जाम्पल आईबीसी, तो उसके आप कॉपीज मंगवा लीजिए, सो दैट यू will understand कि आपने क्या गलती की थी आंसर लिखने में जिसके कारण आपको मार्क्स नहीं मिले। ओके, कॉपीज मंगवाइए, अभी से प्रिपरेशन चालू कर दीजिए। देखिए कॉपी का आपको वेट करने की जरूरत नहीं फॉर स्टार्टिंग प्रिपरेशन, पढ़ना अच्छे से चालू कर दीजिए। Copy will tell you how you need to write the answer, तो आप अच्छे से प्रिपरेशन करिए। एग्जाम के कुछ दिन पहले भी अगर कॉपी आई तो you can comfortably understand how you need to write the answer. Okay, Supriya, I clear my first group, 80% syllabus हुआ, सेकंड ग्रुप should I go for second group December? 100% गधे सुप्रिया, दिसंबर में ही देना है। कैसे सवाल पूछते हो, दिसंबर में देना है मतलब देना है। 80% सिलेबस हो गया, 20% फटाफट कंप्लीट करो, दिसंबर में देना है, 100% देना है गधे। कुणाल कह रहे हैं I have given group 2 where I got 189 and exemption one subject, should I go for both groups और remaining 3 papers of group 2? Kunal, अगर आपके ग्रुप 1 की एक बार पूरी प्रिपरेशन हुई हुई है तो you can write both group as well. अगर ग्रुप 1 के क्लासेस भी बाकी हैं then don't even think of group 1, just give group 2 in December. Okay, Apeksha, thank you so much, thank you so much, that's an appreciation post. Thank you Ayman.
Raj, you can have a word at the academy. Sonali, thank you so much Bhavna, thank you Santosh. Bushra कह रहे हैं want C M S L lectures. बेटा जी जो भी बच्चों को सी एम एस एल लेक्चर्स चाहिए मैं आपको बताता हूँ। मेरा सी एम एस एल मतलब ओल्ड सिलेबस का, ओल्ड सिलेबस का मेरा लास्ट बैच हुआ था 2018 में। उसके बाद से मेरे सारे बैचेस न्यू सिलेबस के हुए हैं। तो लास्ट ओल्ड सिलेबस का बैच है, so we don't sell it because it is really outdated, but हम उसको फ्री में देते हैं। तो मेरे एप्लीकेशन है Shubhamm Sukhlecha करके एक मोबाइल ऐप मिलेगा, आप प्ले स्टोर पे ढूंढोगे, आप ऐप स्टोर पे ढूंढोगे तो वहाँ पे आपको मोबाइल एप्लीकेशन मिलेगा, उसके अंदर सी एम एस एल के लेक्चर्स फ्री में अवेलेबल है। फ्री में मतलब वन रुपी की फीस है वहाँ पे, ठीक है ना। तो आप वहाँ से देख सकते हो, बट हंड्रेड एंड टेन परसेंट सारे अमेंडमेंट्स आपको मेहनत करके करने होंगे। ओके, I mean you bought अरे शिल्पा बस मेहनत करते जाओ, मेहनत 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 करते जाओ, दुनिया की कोई ताकत हमको नहीं रोक सकती, मेहनत करते जाओ यार। देखो कोई भी बालक अगर फेल होता है ना तो हमें ये बात समझ में आनी चाहिए दैट कुछ ना कुछ तो कमी रही है, तो बस उस कमी में सुधार करेंगे और आगे बढ़ेंगे, दिमाग नहीं लगाना है बिल्कुल भी। That's a really really bright day ahead. Okay sir, I got 247 in second group and 2000 group 1, but in first group, okay. My CLO marks is 33 and my exam has been out of I'm 90 marks attempt किया था because of this I don't clear group 1. Manas, it is really unfortunate the marks I am seeing. तो आप बेटा जी आपने क्या करना है, एकदम मस्ती से आप सबसे पहले तो एग्जाम्पशन क्लेम कर लो। ग्रुप टू तो आपका क्लियर हो चुका है, ग्रुप वन में एग्जाम्पशन क्लेम कर लो जो भी अवेलेबल है, कॉपीज के लिए अप्लाई कर दो और प्रिपरेशन स्टार्ट करो रिमेनिंग थ्री सब्जेक्ट्स की। I understand at times it is difficult to absorb the fact कि हमें मार्क्स क्यों नहीं मिले, राइट। तो हमें अभी उस बारे में उसको ईगोइस्टिक नहीं होना है। We have to try and learn and not try to be egoistic. And I am saying it is difficult, it is not that easy. When you have really worked hard, you have written also properly, still you are not getting marks. So then apply for the copies and try and understand the reason. You might be unfortunate once, but you will not be unfortunate again. So अगर आपका लिखने का तरीका सही था, hundred and ten percent you will kill it in December. So unnecessarily खुद को लो फील मत कराओ, bug up and work hard for December. Okay Meet sir आप प्लीज साथ रहना दिसंबर के लिए, आप साथ रहोगे तो होप। अरे अरे मीत हंड्रेड एंड टेन परसेंट मैं हूँ and I have plan nice things for you in November, so don't worry. Ashi कहना sir I got 188 in group 1 C second, I really don't know what went wrong, what I lack, please suggest me whether instead of taking a test series can I opt to practice 10 year papers, what is the best option? बेटा जी आपके ग्रुप वन में अच्छे मार्क्स नहीं है, 188 कह रहे हैं, आप कह रहे हैं write group one again in December. Group one वापस आप दिसंबर में लिख लिए, hundred and ten percent you will clear, one eighty eight दो सौ के बहुत करीब है। फिर आपका एक क्वेश्चन है कि आपको पास्ट टेन इयर्स पेपर प्रैक्टिस करनी चाहिए या फिर टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी चाहिए। मेरा सजेशन है टेस्ट सीरीज ज्वाइन करो। Test series it's not just test series, वो आपको एक मोटिवेशन देती है। अदरवाइज मोटिवेशन नहीं मिलता ना, चार दिन में आपका वन थर्ड पेपर का टेस्ट है, आपको पढ़ना है, that really gives you a very nice motivation. So write a test series, that will be my suggestion. Writing practice, time management सब कवर हो जाएगा और सिलेबस भी हो जाएगा इसी बहाने। Okay, do that.
Sir, I got 182 in group 2 and nearly 60% portion of group 1 is complete. Can I appear for both groups? बेटा जी, uh, now this is a tricky situation. आपका ग्रुप टू रह गया है और आपका 60% सिलेबस कंप्लीट हुआ है ग्रुप वन का, तो आपको बोथ ग्रुप देना चाहिए क्या? ये डिपेंड करेगा बेटा जी कि आपको ग्रुप वन कंप्लीट करने में कितने दिन लगेंगे। अगर आपको ऐसा लगता है कि 20 डेज के आसपास में आप ग्रुप वन का पूरा सिलेबस कंप्लीट कर पाएँगे, then you think of writing both the groups in December. Otherwise it will be very risky. You decide which group to write, rather write group two in December then, क्योंकि ग्रुप टू आपको एक बार हुआ हुआ है, ठीक है। अगर आप अगले 20 दिन में ग्रुप वन की पूरी क्लासेस खत्म कर सकते हैं, then you try and plan both the groups in December, otherwise it is risky. Okay, Sakshi पूछ रहे हैं कौन सी टेस्ट सीरीज बेस्ट है। बेटा जी आप कोई सी भी टेस्ट सीरीज दे लो, सारी टेस्ट सीरीज बेस्ट है। आप गूगल करो कि best test series, best CS test series in India, कुछ तो मिलेगा, ठीक है। और जो टेस्ट सीरीज मिलती है ज्वाइन कर लो। मैं, मैं मेरा लिमिटेड एक्सपीरियंस बता रहा हूँ कि ऐसी कोई भी टेस्ट सीरीज बहुत गंदी नहीं होती है, ठीक है ना। कुछ टेस्ट सीरीज के फीडबैक काफी अच्छे हैं, आप वो टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं जो आपको आपके नियर बाय आपके लव्ड वंस अच्छा फीडबैक देते हैं वो वाला। अदरवाइज जो आपको मिलता है वो ज्वाइन कर लो। I don't think it will make a hell lot of difference. Okay, Diksha कह रहे हैं सर कंपनी लॉ का क्या करें, clear all the subject but company law में थर्टी मार्क्स है मेरे, I don't know where I am lacking, please बताइए कंपनी लॉ का क्या करें। दीक्षा ऐसा कुछ भी नहीं है, मतलब मैं अगर इस बार बात करूं तो I think in a few days I will be uploading my students का लिस्ट एज वेल, ठीक है। हाँ एक और चीज़ बेटा जी, ये जो यूट्यूब का चलता है ना, इसमें कोई भी बच्चा कमेंट कर सकता है। ऑफकोर्स ये जो अपनी यूट्यूब फैमिली है इसमें कोई भी व्यक्ति कमेंट कर सकता है, उसने मुझसे क्लासेस नहीं लिए, वो सब एकदम कंफर्टेबली कमेंट कर सकते हैं, कोई परेशानी की इसमें बात नहीं है। पहली चीज़, इस बार कंपनी में काफ़ी अच्छे मार्क्स हैं, काफ़ी काफ़ी अच्छे मार्क्स हैं। सिक्योरिटी लॉ कंपनी में, सिक्योरिटी लॉ में I think eighty plus highest चला गया, राइट। सो मार्क्स काफ़ी अच्छा है, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कमी रहेगी, ठीक है। तो try and work on this. Extra series अगर आपने लास्ट टाइम मेरी नहीं देखी तो एक्स्ट्रा सीरीज देखो, that will really help you up and apply for copy. So you will also get to know कि किन क्वेश्चंस के अंदर आपको मार्क्स नहीं मिल रहे हैं और किन क्वेश्चंस में आपको मार्क्स मिल रहे हैं। So do that, okay. Ayushi कहने which bare act is best for insolvency, ऐसा कुछ नहीं है आयुषी। एमसीए की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हो बेयर एक्ट, या फिर insolvency and bankruptcy board of India की वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हो। Bare act is more or less the same, so don't worry, ठीक है, कहीं से भी डाउनलोड कर लो। वेलकम उमा। साक्षी कह रहे हैं ओल्ड वाले क्या करें, should you give both group और one? I would suggest you to give both groups because आपकी पढ़ाई तो हंड्रेड परसेंट हुई हुई है ना ओल्ड सिलेबस वालों की। Write both the groups and clear it up. Old syllabus वाले बच्चों के लिए बोनस अटेम्प्ट है, मेरी बात समझना। सारे ओल्ड सिलेबस वाले बच्चों को मैं एक बार में एड्रेस करता हूँ एग्जीक्यूटिव में। क्या आपको परेशानी है? बिल्कुल है, बिकॉज आपके पास स्टडी मटेरियल नहीं है अच्छे से। आईसीएसआई ने मॉड्यूल्स को रिवाइज शायद बहुत अच्छे से नहीं किया है, आपके अमेंडमेंट सारे बिखरे बिखरे हैं, तो आपको बहुत मेहनत करनी पड़ती है पढ़ने के लिए, मैं अग्री करता हूं। तो ओल्ड सिलेबस वालों के लिए सबसे बड़ा डीमेरिट क्या है, उनका स्टडी मटेरियल स्ट्रक्चर्ड नहीं है, बिकॉज आईसीएसआई ने मॉड्यूल दिया था, उसके बाद में दो बार तीन बार अमेंडमेंट शीट्स दे चुके हैं, तो आपको अपना लास्ट जो मॉड्यूल अपडेट हुआ वो उसके बाद के सारी अमेंडमेंट शीट लेके बैठ के पढ़ना होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है, डिफिकल्ट है। बट आप इसका पॉजिटिव साइड सोचिए, ओल्ड सिलेबस का लास्ट अटेम्प्ट एक डेढ़ साल पहले होता, बट आपको by because of some other reason you getting one more one more attempt, तो this is a bonus attempt for you people. ये फ्री का एकदम बोनस अटेम्प्ट है, अदरवाइज आपको पूरा फ्रेश तरीके से पढ़ना पड़ता।
तो डिफिकल्टीज हैं, but you see the advantage as well ना। अरे what if attempt ही नहीं मिलता तो, तो you got huge advantage. उसको बोनस अटेम्प्ट करके समझिए, जो परेशानी है उसको समझिए, उस पर थोड़े एक्स्ट्रा एफर्ट्स देके उसको रैप अप करो, है ना। तो ओल्ड सिलेबस बच्चों वाले बच्चों के लिए थोड़ी डिफिकल्टी है, that I really understand, but आप समझो ना कि आपको पूरा बोनस अटेम्प्ट मिला है, तो इसको यूटिलाइज करने की कोशिश करो। अब एक्स्ट्रा अटेम्प्ट नहीं मिलेगा, अब एक्स्ट्रा अटेम्प्ट नहीं मिलेगा, दिसंबर लास्ट अटेम्प्ट होने वाला है, तो जी जान लगा के, जी जान लगा के दे दो, राइट। एंड ये बहुत ग्रेस अटेम्प्ट मिले, बिल्कुल किसी भी ओल्ड सिलेबस के बच्चों को जब जब सिलेबस चेंज हुआ इतने अटेम्प्ट्स नहीं मिले। तो it has been, मतलब इट्स, मैं नहीं कह रहा हूँ आसान रही सिचुएशन, because Covid था तो आप लोगों के लिए भी कोविड था, रियली अंडरस्टैंड that. But मैं अगर स्टूडेंट होता तो मैं कैसे सोचता यार ये एक बोनस अटेम्प्ट मिला है, किसी भी हालत में क्लियर करना है, ठीक है। तो डिफिकल्टीज हैं बट उसको ओवरकम करो, एक्स्ट्रा एफर्ट लो और wrap it up, okay. Next sir please upload IBC open book marathon. यार अंकित जी मेरे लिए काफ़ी मुश्किल हो जाता है बेटा जी कि मैं जो ऑप्शनल सब्जेक्ट है उनके लिए मैराथन लाऊं, because I already try and do something for security law, company law, funding and MCS and all of these subjects. तो मेरे लिए काफ़ी मुश्किल हो जाता है। बट मैं आपको ये दो चीज़ें हमेशा श्योर करता हूँ कि एक तो जो भी अमेंडमेंट्स हैंगे वो सारे अमेंडमेंट्स हंड्रेड परसेंट मैं लेकर आऊँगा, और एक जो गाइडेंस सेशन यूट्यूब पर रहता है वही एक अपडेटेड लास्ट पेपर को और ध्यान में रखते हुए गाइडेंस सेशन हंड्रेड परसेंट मैं लेकर आऊँगा, that will be for sure, okay. Sir please provide company law old syllabus CS executive, please please please. बेटा जी दीपिका मेरा ये कहना है कि मेरे लिए रेगुलर बैच प्रोवाइड करना असंभव हो जाएगा, नहीं आपके पास उतना समय है। तो I would suggest कि जो मैं यूट्यूब पे ऐसा फ्री में मटेरियल दे रखा है, एक्स्ट्रा सीरीज है, जो मैराथन है, इन्हें देखिए at this given juncture, okay. Regular batch is not the solution for you people considering you hardly have two months of time, okay. Prachi I certainly try and do something. Sena exam में कैसे लिखना है? सेना बेटा जी आप बस गूगल पे, यूट्यूब पे सर्च करो how to write answers in company law, so I have uploaded a video over it, ठीक है ना। तो आपको you will get everything. उसमें मैंने डिटेल में बताया कि एग्जाम में कितने टाइप के क्वेश्चंस आते हैं और हर एक क्वेश्चन को किस प्रकार से लिखना होता है, okay. Pranav, I am really proud of you, I am really proud of you Pranav. इसी तरह से आगे बढ़ जाओ और कोई ताकत आपको नहीं रोक पाएगी, ओके। सरफराज का कहना है thanks for the subject. यार I am really sorry, I am not a subject expert of that sub, मतलब I am not an expert of that subject, तो I don't think I will be able to guide you for that subject Sarfaraz, I am really sorry. Sir जो, अरे गधे ऑफर वाली बातें मत किया करो, हाँ सबके लिए वैलिड है, ठीक है, मानसवी सबके लिए वैलिड है। मानवी मैंने ओल्ड सिलेबस के लिए ऊपर बात बताई है, वो जनरली आपके लिए भी एप्लीकेबल रहेगी, ओके। हेमेंद्र अगर आपको लग रहा है आपका सिलेबस कंप्लीट नहीं हो सकता है तो फिर जून ही देना है, लेकिन अगर सिलेबस कंप्लीट हो जाता है वन मंथ का भी सेल्फ स्टडी का टाइम मिलता है तो दिसंबर देना है, मतलब देना है। तो अगर सिलेबस कंप्लीट होने के बाद में वन मंथ का भी टाइम मिल रहा है तो जी जान लगा दो दिसंबर के लिए, लेकिन अगर आपको लगता है कि आपके लेक्चर्स ही कंप्लीट नहीं हो सकते then you have to write June, there is no other option. Rumal, try and do something like that. Bhakti will have to wait for papers.
Sanika, give a test series. Test series will really help your problem आप जब आपको लग रहा है कुछ सब्जेक्ट में कि यार हमें समझ नहीं आता, हम एग्जाम में जब पेपर देते हैं हम फंबल अप कर जाते हैं, गिव अ टेस्ट सीरीज। जब आप टेस्ट सीरीज देंगे तब आपको बहुत ये जो एग्जाम के प्रेशर होते हैं आप पहले फील कर जाएँगे, तो आपकी लाइफ थोड़ी सी आसान हो जाएगी। Okay Neelam, you can join any test series यार बड़ी, you can join any test series, don't worry too much about it. Riya बेटा जी, जब भी मैं मैराथन लेता हूँ मैं कोशिश करता हूँ कि वो ओल्ड सिलेबस के बच्चों के लिए भी इक्वली एप्लीकेबल रखूँ। तो मेरे लास्ट वाला मैराथन भी ओल्ड सिलेबस के बच्चों के लिए हंड्रेड परसेंट एप्लीकेबल है। कोई भी अगर मैं ऐसा टॉपिक लेता हूँ जो ओल्ड सिलेबस के बच्चों के लिए नहीं है तो मैं उसको एक्सप्रेसली मैराथन में बोलता हूँ। तो आप मैराथन देखेंगे तो आप समझ जाएँगे। Okay, yes Aman, you should write in December, you should write in December. Jyoti, ऐसे होपलेस मत हो, दो चीजें करो। एक तो जैसे कि मैं कह रहा हूँ कि अच्छे से पढ़ के टेस्ट सीरीज देके एग्जाम देने जाओ, test series is one thing. Second, ask for your papers, that will really help you up. Ask for your papers, you will understand if you are not getting marks, why are you not getting marks. Okay Shri, मैंने सीएमएसएल को बता दिया। Shruti, I try and do that up. मतलब, uh, मैं आपको बस इतना सा कह रहा हूँ यार, एक चीज मतलब you have to understand that when it's a professional examination, professional exam में ऑल ओवर इंडिया हजारों और हजारों बच्चे एग्जाम दे रहे हैं। By God's grace people know me, know us, the entire, uh, fraternity of Inspire. तो हर एक बच्चे से बात करना हमारे लिए संभव नहीं हो पाता है। हम चाहते हैं बट हमारे लिए संभव नहीं हो पाता है। So I try my level best कि मैं इस तरह से गाइड करूँ जो मेजॉरिटी बच्चों के लिए हेल्पफुल हो जाए, बट मेरे लिए संभव नहीं हो पाता है कि मैं पर्सनली बात कर सकूँ। And I hope you people really understand that, right? Considering there are lectures का schedule, there are other things as well, there are subject related queries which have to be handled. So considering that it gets practically impossible for me. So I am really sorry for that, but I hope you people really understand that. Further I am trying to do this कि जिस भी बालक को लगता है ना कि सर और भी कोई गाइडेंस रिलेटेड इशू है तो वो इस वीडियो के नीचे पोस्ट करे, इस वाले वीडियो के नीचे। मैं कोशिश करूँगा जब भी मुझे नेक्स्ट टाइम परमिट करेगा मैं उन सब इश्यूज को आंसर करने की कोशिश करूँगा। I sincerely hope that this really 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 helps you up, okay? Because whatever we are today, we are because of you people. And जब इंडिया में मान लो दस हज़ार बच्चे एग्जाम दे रहे हैं तो उसमें से आठ हज़ार बच्चे फेल होते हैं ना, कोई परेशानी की बात नहीं है। It is a professional examination, you have to understand that. When at a given point of time we are getting all India ranks, मतलब वो एकदम तूफान result and we are enjoying that, तो at the same given point of time जो बालक अभी क्लियर नहीं हुआ है उसने भी जी जान से मेहनत करना है। ये इक्वल प्रोमिनेंस रखता है हम सबके लिए। उसने भी जी जान से मेहनत करना है, बिकॉज वही वो बच्चा है जो दिसंबर में फोड़ के आएगा। मैं कह रहा हूँ दिसंबर में रैंक लेकर आनी है आपने, आपने रुकना ही नहीं है, जी जान लगा दो। जो एक ग्रुप दे रहा है इतने एफर्ट से दो कि भाई बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट आए। इस बार देखो ना, इस बार कुछ बच्चों के ऐसे रिजल्ट आए जिनके पहले शायद अटेम्प्ट लगे थे, बट इस बार ओवरऑल थर्टी फोर्टी मार्क्स के एग्रीगेट में ही आ गए वो।
So it feels so good, it is so satisfying. And then you when you enter in professionals with that zeal ना, nothing can stop you. Okay, so I am there with you. जहां जहां आपको मदद लगी मैं आपके साथ में है। जो भी व्यक्ति को परेशानी है, दिसंबर अटेम्प्ट के अंदर, दिसंबर अटेम्प्ट के पहले आप बच्चों के लिए धुआंधार रिवीजन भी हम लोग लेकर आएंगे। So don't worry about it. Okay, I wish you all the best, I wish you all the best बेटा जी। खूब खूब पढ़ो एंड खूब खूब आगे बढ़ो। Make me proud, make your parents proud, make everyone around proud. Bye bye.